Hello friends, welcome to BIBHAS TUBE. यहाँ पर मैं एक करंट अफेयर्स जो आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। साथ ही कई और क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ सबसे भी इंपॉर्टेंट बात है कि यह न्यूज़ दिल को छू लेने वाली है, एक भावनात्मक न्यूज़ है, इसलिए आप एक बार ज़रूर उस वीडियो को देखें। आपको पता भी होगा, और यदि पता नहीं है तो पढ़ लीजिए कि कर्नल संतोष बाबू को, ठीक है, कर्नल संतोष बाबू को महावीर चक्र से सम्मानित किए गए हैं। तो कर्नल संतोष बाबू को आप लोग ऑलरेडी जानते होंगे, जिसे महावीर चक्र से संबंधित सम्मानित किए गए हैं। जबकि उसके पिता का कहना है उसे परमवीर चक्र मिलना चाहिए था, मतलब उसे नहीं दिया गया है, अब जैसे जो भी वजह हो, ठीक है। और आपको भी ये कमेंट करके बताना है क्या उसे परमवीर चक्र मिलना चाहिए था या नहीं मिलना चाहिए था। तो चलिए हम देखते हैं थोड़ा संतोष बाबू के बारे में। और देखिए यहाँ पर महेश बाबू लिखा है, ये थोड़ा मिसप्रिंटेड है, ये संतोष बाबू हैं। तो देखिए यहाँ पे कर्नल, उसके बारे में थोड़ा शॉर्ट नोट देख लीजिए। कर्नल संतोष बाबू 16 Bihar regiment के कमांडिंग अधिकारी थे और उन 20 भारतीय सैनिकों में शामिल थे जिन्होंने पिछले साल 15 जून को Galwan की घाटी में चीन के साथ झड़प में प्राण न्यौछावर किए थे। ठीक है, यह न्यूज़ के साथ यहाँ से आपके एग्जाम के लिए जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये ये है, कर्नल संतोष बाबू को पहले तो महावीर चक्र दिए गए हैं। दूसरी चीज़, वह कहाँ से थे, किस रेजिमेंट से थे, तो वह 16 Bihar regiment से संबंधित थे। ठीक है, एक चीज़ है। दूसरी चीज़, जिसमें 20 हमारे सैनिक शहीद हो गए थे। कब हुई थी, डेट भी जरूर याद रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए। ये 15 जून 2020 को, 15-16 जून की रात को हुए थे घटना। संतोष बाबू के पिता उपेंद्र ने कहा, मेरा बेटा और उसके लोग निहत्थे लड़े थे, उन्होंने दुश्मन के अधिक से अधिक सैनिकों को मारकर साबित किया था कि भारत चीन से बेहतर और मजबूत है। ये उसके Comments है, चलिए इसे इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तो सिर्फ न्यूज़ है इसलिए मैं पढ़ दिया हूँ। तो मेनली न्यूज़ क्या है, कर्नल संतोष बाबू को महावीर चक्र दिए थे, वो कर्नल थे और वो 16 Bihar regiment से थे। ठीक है, यह घटना 15 जून को Galwan घाटी में हुई थी। और आपको कम, और एक चीज़, कर्नल संतोष बाबू को यहाँ पर संतोष बाबू को जो है तेलंगाना तेलंगाना सरकार ने 5 करोड़ रुपए की अनुग्रह राशि दी है। तेलंगाना सरकार दिया है, एक क्वेश्चन ये भी याद रखेंगे। और आपको Comments करके बताना है तो क्या कि क्या परमवीर चक्र संतोष बाबू को मिलना चाहिए था या नहीं। और आपको पता होना चाहिए कि परमवीर चक्र इंडियन आर्म फोर्स की सबसे बड़ा पुरस्कार होता है, सबसे बड़ा पुरस्कार होता है परमवीर चक्र, और सेकंड होता है महावीर चक्र, और थर्ड सबसे बड़ा पुरस्कार होता है Vir Chakra. ये भी याद रखेंगे आप। और यदि क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये पूछे कि शांति काल में सबसे बड़ा पुरस्कार कौन है, तो यह होते हैं Ashok Chakra. ठीक है, तो परमवीर चक्र मेरे हिसाब से तो मिलना चाहिए, और आप Comments करके बताएंगे कि मिलना चाहिए या नहीं। और यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मेरा नेक्स्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। Thank you, thank you very much.